सोंबार के दिन तु मेरे मंदिर के दर्वाजे पर चोखट पर बेड़ जाना और दूसरा प्रती दिन शाम के समय पर तु बेलपत्री के पेड़ के नीचे बेड़ जाना जो तेरी बेलप्रक्ष के नीचे सेवा करने आए जो संकर जी के मंदिर में सोंबार को जल चड़ाने उसका जो पात्र जल चणा कर जब घर लेकर जाए उसके पीछे पीछे पात्र के पीछे पीछे तू जाना और उसके घर में लच्मी का बच्डार वरकार लच्मी बेल पत्र के व्रक्ष के नीचे तु विराजमान हो जा उस बेल पत्र के व्रक्ष के नीचे जो बुआरी लगाए सेवा करे चाकरी करे एक बेटी को जैसे बढ़ा करते हैं वैसे बेल पत्री के व्रक्ष को जो बढ़ा करे बेल पत्री के ब्रक्ष का जो पालन करे, पोशन करे, उसकी समाल करे, उस बेल पत्री के ब्रक्ष को जैसे जैसे वो उन्नती करे, वैसे वैसे उसके घर में संब्रदी बढ़ते जाए, उस जिसका खुद का मकान नहीं हो, खुद का मकान नहीं हो, किराई के मकान में रहते रहत है जिंदगी बीट लई रहें साथ है और बहूत है दुख का जीवन चल रहा हूँ बहूत कष्ट का जो वहाँ है भश disp लगैं अपना कुद का कोई मकान नहीं मान लो क्लाड़ है पर मकान बन नहीं रहा या कोई प्रोपर्टी अपनी नहीं बन रही तो हम इस व्यास पिल्ट से करना चाहेंगे कि एक प्रयोगा वश्य करियेगा एक प्रयोगा वश्य करियेगा अपने आसपास के पाँच छे बेल पत्र के ब्रक्ष देख लीजी अपने आसपास के नजदीक के पांच छे बेल पत्र के बड़े ब्रक्ष देखलो या छोटे ब्रक्ष देखलो उन पांच छे ब्रक्ष को धीरे धीरे उनकी सेवा करना प्रारम करो उन व्रक्षों को बड़ा करना प्रारम करो उन व्रक्ष के नीचे सफाई करना प्रारम करो उन व्रक्ष को जल देना प्रारम करो उन व्रक्ष को आप खाद देना प्रारम करो उन व्रक्ष की सेवा समाल करना प्रारम कर दो उस व्रक्ष के नीचे बुआरी काड़ना प्रारम प्रारम कर दो उस ब्रक्ष के नीचे सफाई करना प्रारम कर दो उस बेलपत्री के पाट छे साथ ब्रक्ष को आप गोद ले लो गोद लेना मतलम मैं इसकी सेवा करूँगा मैं इसमें जल दूँगा मैं इसके भी खाद दूँगा मैं इसकी सेवा करूँगा कुछ मत करो बस क प्रॉपर्टी दिलाई की नहीं दिलाई और आगे बढ़ा है एक बेल पत्र का ब्रक्ष जिसके नीचे माता लच्छमी विराजमान होती है एक बेल पत्र के ब्रक्ष के नीचे लच्छमी रहती है दुनिया के लोग कते लच्छमी जी का दिन कौन सा है बोलो जम के जल्दी से, सुक्तरवार, दुनिया के लोग कते लच्मी जी का दिन शुक्तरवार है, पर माता लच्मी से पूछा जाए, कि तुमारी माता क्याती देवी, नारयन भगवान के साथ, तुमारी शादी नहीं कर रही थी, शंकर को लच्मी दे रही थी, तब तुमने ने भगवान शंकर से विंती करी भोले बाबा मैं नारायन से प्रेम करती हूं भगवान नारायन से मेरा विवा हो तो माता ख्याती देवी से शंकर भगवान ने विनाय करकर कहा कि लच्छमी जी का विवान नारायन के साथ कर दिया जाए भगवान नारायन के साथ जब संकर भगवान करते हैं लचमी बस दो चीजे कर दे एक संबार के दिन तु मेरे मंदिर के दरवाजे पर चोखट पर बेढ़ जाना और दूसरा प्रती दिन शाम के समय पर तू बेल पत्री के पेड़ के नीचे बेढ़ जाना जो तेरी बेल प्रक्ष के नीचे सेवा करने आए जो संकर जी के मंदिर में सोंबार को जल चडाने आए उसका जो पात्र जल चडा कर जब घर लेकर जाए उसके पीछे पीछे पात्र के पीछे पीछे तू जाना और उसके घर में लचमी का बढ़ बरकार लचमी बेल पत्र के ब्रक्ष के नीचे तू विराजमान हो जा उस बेल पत्र के ब्रक्ष के नीचे जो बुआरी लगाए सेवा करे चाकरी करे एक बेटी को जैसे बढ़ा करते हैं वैसे बेल पत्री के ब्रक्ष को जो बढ़ा करे बेल पत्री के ब्रक्ष का जो पालन करे कोशन करें सिस्वाल करें उसके बेलपत्री के ब्रक्ष को ये जिसे वे उन्हती करें वैसे वैसे उसके घर में द्धि बढ़ते जाए उसके घर में बेवह बढ़ते जाए यह संकर भगवान पारी है अ talented प्राइश को too पश्वा के मंदिर में बश्म मिलजाए मैं शंकर पर चड़ी हुई भस्म अगर मिल जाए तो और अगर भस्म ना मिले ना तो शंकर के जो शंकर भगवान का जो शिविलिंग है शिविलिंग के आसपस में जो जलाधारी है यहां आगर भस्म ना मिले तो इस जलाधारी पर अपना हाथ इस पर्ष करकर अपने चन पर उसको लगा पर ज़रूर एक शंकर पर चड़ा हुआ जल, दूसरे नंबर पर है शंकर पर चड़ी हुः ये दो इस पर्ष जरूर एक भस्म का एक बड़ा सुंदर चरीत रहता है भूमी पर बेट कर पथा सुनो, उसकी रज को अपने मस्तक पर थोड़ा सा लगा कर अवश्य जाओ, तो जीवन का एक आनन्द, और शंकर के मंदर में जाओ, तो दो चीजे, अवश्य लेकर आओ, पहला संकर जी पे चड़ा हुआ, जम के बोलो, जल, अवश्य लेकर आओ, क् लोग कहेंगे, शंकर पर चड़ा हुआ, ये मत पाओ, हम इस व्यास पीट से निवेदन करना चाहेंगे, कि आप अगर दिल रखकर अपने बाबा से कहोगे ना, तो बाबा पर चड़ा हुआ, जो जल है ना, वो जल साधरन नहीं रहता, मेरा भोले ना, जब दुनिया को अम प्रत्य देता हुआ, दो चीजें कभी मत छोड़ा, अगर मंदिल में गए हो, तो दो चीजें कभी मत छोड़ा, कथा में गए हो, तो दो चीजें कभी मत छोड़ा, एक कथा श्रबन करना, दूसरा जहां कथा बेट कर सुनते हैं, वहां की रज को अपने मस्तक पर लगाना, कथा सुनने के बाद आपम आह से जाव भले दरी बिच्छी है आशन बिच्छा है कार्पेग बिच्छा है उस पर अपना हाथ फेर कर उस रज को अपने मस्तख पर जरूर लगाओ क्योंकि शू पुरान में भागवत पुरान में, इसकंद पुरान में, कुर्म पुरान में, नर्वदा पुरान में, लिंग पुरान में, नारद पुरान में, ब्रह्म वेवर्त पुरान में, जितनी भी पुराने हैं, सब पुरानों में लिखा है कि जिस इस्थान पर बेट कर हम भगवान की कथा को सुनते हैं, कि शंकर भगवान से तुम्हारा दिस्ता कौन सा है कि शिवजी से आपका कौन सा दिस्ता है कि शंकर भगवान को आप क्या मानते हो हमने आपको एक संबंध बताया था कि सिहोर कुबरिश्वर धाम आपका मायका है तो हम आपके भाई हैं तो संकर भगवन आपके पिता हैं आपके बाप हैं आपका बाबा है आपका दादा अब आप से हम प्रश्ण करें उत्तर मेरी कुरूत की देंगी और मेरी मेरी जीजा उन भी देंगे और हमसे प्रिष्ण करेंगे अगर सुझों अगर favour को दुक्र होगा तो वह अपने बात हैं कि बोलो तो जंके बेटी को तकलीफ है वो अपने बाप से ना कहेगी बेटे को तकलीफ है तो अपने पिता से अपनी माँ से नहीं कहेगा मम्मी मुझे ये तकलीफ है पापा मुझे ये दुख है मा मुझे ये तकलीफ है पिता जी मुझे ये कश्ट है कि अब अपने माबाप से नहीं करेंगे कि अब अपने माबाप से भी नहीं करेंगे और मा, पिता फिर उसके करीब में उसके नजदीक में जो भी होता है वो माबाप निकाल कर उसको दे देते हैं माता पिता उसको दे देते हैं मात अपने लोग करते हैं कि संकर जी पर चड़ा हुआ जल मत पी और लोग कर देते हैं संकर जी पर चड़ी हुई बेल पत्र मत खाओ कोई इस बेहन से पूछे सुनीता सोनी से कि संकर पर चड़े हुए जल से उसकी गांट जो डवल से उसके शरीर में आ गई थी वो समाप तो हो गई तो जरा विश्वास करिएगा कि एक बेटी अपने माबाप से ही तो कहेगी और बाप के पास में जो होगा वही तो अपनी बेटी को देगा दुख को मिटाने के लिए तो मेरे शंकर वगवान के पास तो उसका चड़ा हुआ जल है दूसरा जिस भूमी पर बेट कर कथा सुनो उसकी रज को अपने मस्तक पर थोड़ा सा लगा कर अवश्य जाओ वो जीवन का एक आनन दे और शंकर के मंदिर में जाओ तो दो चीजे अवश्य लेकर आओ पहला शंकर जी पे चड़ा हुआ जम के वोलो जल अवश्य लेकर आओ क्योंकि जब तुम जल लेकर आते हो पात्र लेकर आते हो तो मेरा महादेव लच्छनी जी को तुमारे पीछे पीछे तुमारे घर तक भेज दे दो चीजे लेकर अवश्य आओ और शू पुराण में जाओ तो दो चीजे लेकर अवश्य जाओ पहले नंबर पर शंकर की कथा और अपने अंदर विश्वास कि मेरे महादेव की मैंने कथा सुनी है अब मैं भठकूंगी नहीं सारी दुनिया में मैंने ठोकर खाली अब कहीं ठोकर नहीं खाऊंगी अब तो दर्वाजे पर महादेव क जाओंगी बागी कि कर दूसरा कथा में बेठी हों बाबा के इस रज को यह रज नहीं है यह धूल नहीं है यह मेरे बाबा के केलास बारा जोतिल लिंग का चंदन है इसको मस्तफ चड़ाओंगे अपने हिर्दय से लाते हो अपनों हाथ उठाओ जड़ा रखना बहुत बढ़ी है प्रणामा सभी को नमाना दो बूंद जल लेकर आओ पर ला नहीं पीओ तो उस जल्व को अपने घर में चीज़िओ नहीं पी सकते हैं वो जल्व को चीज़िए सारे घर के लोग नहीं पी रहे हैं वो जल्व को मटके में डालते हैं हंडे में डालते हैं दो बून जल हंडे में डाला सब पी गए आपको अलग-अलग किसी तो देने की ज़दुवत नहीं पर आपको अलग-अलग किसी तो दे हंडे में डाल दो, मटके में डाल दो, सब उस पानी को पीना राग लाग उस जल के महत्व को जो बच्चों का दर्द नहीं देख सकते जब माता पिता अपने बच्चों का दर्द नहीं देख सकते तो देव अधिद्य महा देओ तुमारा दर्द कैसे देखेंगे वह भी तो काटेंगे तुको वह भी तो कश्क मिटाएंगे दो चीजे कथा में जाकर लेओ एक जहां जगा मिल जाए वहां बेटकर कथा सुनो धोप लगे पंडालों की इतनी विवस्था नहीं हो पाती है पंडाल लगाने वाले टेंट लगाने वाले टेंट लगा लगा के ठग जाते हैं तो अपने साथ इक छाता लेकर चल़एंग की जम के जम के बोलगे रहा बॉटार बिच्छाने की अपने साथ लेकर चल़एंगे उमा महेश की कथा अपने जीवन में धारण करी कि नहीं करीब हमको नहीं समर्ण है पर एक बात का इस समर्ण करिएगा यह जो कथा चल रही है यह गोरी शंकर चल़एंगे इसके बाद म पर दो समय करने कौत तब ऊसके बाद में जो कथा चे जून को प्रारम होगी टोलापुर महाराष्ट में उस कथा का नाम रहेगा क्था माहेश महा पूरान जूर। स्वलापुर में जो छे जून से कता होगी उसका नाम उमा महेश्य महापुरणक उसको सुनना श्रवन करना उसको धानन करना है उसमें इतने प्रश्ण माता उमाने भगवान महेश से करें हैं उसका हर प्रश्ण का उत्तर देगा है बगवान महेश भगवान संकर हर तुझे से महेश भगवान से भगवान संकर से करें बावा भोलिनाथ जी बताओ संसार में जनम लेने वाले व्यक्ति के जीवन में उसके भागे में अगर सुख नहीं है उसके भाग्य में खुशिया नहीं है उसके भाग्य में कोई अच्छा है ही नहीं तो वो जीव क्या करें वो जीव क्या करें बगवान शंकर कर रहे हैं परवती संसार में जनम लेने वाला मनुष से अगर उसके भाग्य में सुख नहीं उसके भाग्य में अगर खुशिया नहीं है उसके भाग्य में अगर सुख नहीं है उसके भाग्य में अगर अच्छा नहीं है पत्रे का दिखा ली सुख नहीं है कारे करकर देख लिया सुख नहीं है तकलीफ उसकी जिंदगी में चली ही चल रही है तो भगवान शंकर करते है है भगवान महेश करते हैं उमा उस मनुष्य को दूसरे का अच्छा करना प्रारम कर देना चाहिए तो उसकी अच्छाई अपने आप सामने आना